दोस्तों Study91 में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप सभी के लिए लेकर हाजिर हूं 24 फरवरी के सबसे महत्वपूर्ण Current Affairs के प्रश्नों को। चलिए देखते हैं दोस्तों कि कौन-कौन से प्रश्न आज हमें पढ़ने हैं जो कि हमारे परीक्षा पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। दोस्तों ध्यान दीजिए, Study91 की किताबें भी आ चुकी हैं। यहाँ पर आपको तीन किताबें दिख रही होंगी, लेकिन अभी चार किताबें जारी कर की गई हैं, ठीक है। तो वो आप किसी भी बुक स्टॉल पर जाकर पता कर सकते हैं, या फिर आप हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जो हमारी वेबसाइट है study ninety one dot co dot in, वहाँ से या तो आप हमारे एप्लीकेशन से इन किताबों को परचेज कर सकते हैं, ठीक है। और एक बार दोस्तों किताब की क्वालिटी जरूर देखिएगा, ठीक है। जब आप किताब लेंगे ना तो आपको पता चलेगा वाकई जो मार्केट में किताबें हैं और जो किताबें Study91 के द्वारा जारी की गई हैं उनमें क्या अंतर है, ठीक है। डंके की चोट पे कर रहा हूं दोस्तों, किताबें आपको बहुत पसंद आने वाली हैं। क्यों? क्योंकि इसमें इतना कंटेंट दिया गया है, इतनी तैयारी के साथ चीजें दी गई हैं कि निश्चित रूप से आपको अच्छा ही लगेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे की बात यह है दोस्तों कि Study91 पर बहुत सारे ऑनलाइन कोर्स भी चलते हैं। आप अगर किसी कोर्स की तैयारी करना चाहते हैं, कोई जारी करना चाहते हैं, तो आप आइए, जुड़िए और इन्हें भी देखते रहिए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं आज के प्रश्न उत्तर को और देखते हैं कि क्या-क्या सवाल हमसे यहाँ पर पूछा जा रहा है। ध्यान से सुनिएगा। Dadasaheb Phalke International Film Festival Award, जी हाँ दोस्तों, जब जब ये अवार्ड दिया जाता है ना, याद रखिए परीक्षा में आपसे जरूर पूछा जाता है, दादा साहब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल अवार्ड। जी हाँ दोस्तों, 2022 में अवार्ड में Best Actor का अवार्ड किसे दिया गया? Best Actor का अवार्ड किसे दिया गया? ध्यान से देखिएगा, नाम है सिद्धार्थ मल्होत्रा, अगला है अक्षय कुमार, अल्लू अर्जुन या फिर रणवीर सिंह। दोस्तों किसे दिया गया, जरा सोचिए समझिए, जवाब दीजिए कि किसे दिया गया, कौन सा Dadasaheb Phalke International Film Festival Award. याद रखिएगा दोस्तों, यह अवार्ड दिया गया इस बार रणवीर सिंह को। ज्यादातर बच्चे यहाँ अल्लू अर्जुन सोच रहे होंगे या फिर अक्षय कुमार का नाम आ रहा होगा। अक्षय कुमार का नाम अभी आया था दोस्तों, हाल ही में आपने पढ़ा होगा फरवरी 2022 में ही, फरवरी 2022 में ही दोस्तों इनको उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर चुना गया। कहाँ का? उत्तराखंड का क्या चुना गया? ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है, इसे भी आप याद रखिएगा। बाकी अल्लू अर्जुन की मूवी तो आई है पुष्पा, आप सभी देखे होंगे, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, और यहाँ पर इस अवार्ड से संबंधित बहुत सारी बातें हैं, मैं आपको बताना चाहूंगा, ठीक है, जरा ध्यान दीजिएगा। पहली बात तो याद रखिएगा कि अवार्ड का जो आयोजन किया गया था ये बीस फरवरी को इस फेस्टिवल का, इस इवेंट का आयोजन किया गया था। आयोजन हुआ कहाँ था? तो आयोजन मुंबई में हुआ था। देखिए यहां से बहुत सारे सवाल बनेंगे, ठीक है, बहुत सारे सवाल, मैं आपको एक एक चीजें बताता हूं। जैसे सवाल में यह भी पूछ सकता है सर्वश्रेष्ठ फिल्म का, या सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का, या सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का, या सर्वश्रेष्ठ सहायक भूमिका का, या फिर नकारात्मक भूमिका का, यानी विलन वाला जो रोल होता है, ठीक है, इसमें किस किस व्यक्ति को कौन कौन सा खिताब दिया गया। तो एक मोटी मोटा आप याद रखें, अगर हम फिल्म की बात करें तो याद रखेगा फिल्म ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया गया पुष्पा मूवी को, किसे? पुष्पा द राइज, ठीक है, इस मूवी को क्या दिया गया? फिल्म ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया गया। दूसरा है सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे दिया गया? फिल्म ऑफ द ईयर, इस साल की सबसे बेहतरीन फिल्म अलग बात है और सर्वश्रेष्ठ फिल्म अलग बात है। सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड दिया गया शेरशाह मूवी को, आपने देखा होगा शेरशाह, ठीक है।
बहुत कमाल की मूवी थी। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार दिया गया दोस्तों रणवीर सिंह को, किसके लिए? एक फिल्म आया था 83, आपने देखा होगा, ठीक है, क्रिकेट पर बनी हुई मूवी थी, बहुत ही शानदार, ठीक है। अगला है अभिनेत्री का पुरस्कार, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसे दिया गया? तो यह मिमी जो मूवी आई थी उसमें रोल किया था कृति सेनन ने, उन्हें दिया गया, ठीक है, कृति सेनन ने उन्हें दिया गया। और अगला है फिल्मों में उत्कृष्ट योगदान के लिए दोस्तों, ठीक है, यहां पर दिख नहीं रहा मुझे, ठीक है, वैसे अशरफ पारेख है, याद रखेगा, ठीक है। तो ये सभी नाम आप याद रखिए, बड़े अच्छे अच्छे सवाल यहां से। और भी Dadasaheb Phalke से जुड़े बहुत सारे यहां पर अवार्ड हैं, क्योंकि जब यह इवेंट आयोजित किया गया ना तो बहुत सारे अवार्ड अलग से भी दिए गए, जैसे critics best actor award Sidharth Malhotra को दिया गया, क्रिटिक्स बेस्ट एक्ट्रेस अवार्ड जो दिया गया वो कियारा आडवाणी को दिया गया, सहायक भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार कागज मूवी आई थी, देखा होगा आपने, ठीक है, पंकज जी की, ठीक है, वो मूवी थी, बड़ी कमाल की मूवी थी, उसमें एक रोल किया था सतीश कौशिक ने, <coughs> उन्हें दिया गया दोस्तों सहायक भूमिका के लिए सर्वश्रेष्ठ एक्टर का अवार्ड। सहायक भूमिका में सर्वश्रेष्ठ एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया बेल बॉटम मूवी में लारा दत्ता को, ठीक है। इसी तरह से दोस्तों आप याद रखेगा, नकारात्मक यानी विलन वाला जो रोल था दोस्तों उसमें आयुष शर्मा फिल्म को दिया गया दोस्तों, फिल्म का नाम था अंतिम, ठीक है, वो भी याद रखेगा। तो ये सारे कमाल के अवार्ड हैं, इनको आप पढ़िए। यहाँ बहुत सारे और भी अवार्ड हैं, ये पूरी अवार्ड की लिस्ट यहाँ पर दिख रही होगी, ठीक है, तो इसे आप पढ़ लीजिए, कहीं से कुछ भी आपके परीक्षा में पूछा जा सकता है। चलिए मैं आपको लेके चलता हूं दोस्तों ऐसे अवार्ड या पुरस्कार पर, ठीक है, ऐसे अवार्ड या पुरस्कार के बारे में बताना चाहूंगा जो हाल फिलहाल में करंट अफेयर में हम लोगों ने पढ़े हैं, ठीक है। पहला तो याद रखेगा कि Dadasaheb Phalke पुरस्कार किसे दिया गया, तो एक लाइन में आप याद रखेगा यह इस बार दिया गया किसे, बताइए जल्दी से, रणवीर सिंह को, ठीक है, ये भी याद रखेगा, अच्छा सवाल है। दूसरा दोस्तों, हाल ही में किसे business standard banker of the year का अवार्ड दिया गया था, तो दोस्तों मैंने आपको बताया था आईसीआईसीआई बैंक में दोस्तों एमडी हैं, नाम क्या दोस्तों, इनका नाम है संदीप बख्शी जी, ठीक है। और एक ही साल में दोस्तों इन्होंने क्या किया, जो नेट वर्थ था वो कंपनी की दोगुना हो गई, ये एक बहुत बड़ा टास्क था, इसे आप याद रखिएगा। हाल ही में किसे वित्तीय रिपोर्टिंग में उत्कृष्टता के लिए आईसीआई पुरस्कार दिया गया। आईसीआई पुरस्कार मतलब क्या है, institute of chartered accountant of India कहा जाता है इसे, आईसीआई को, ठीक है। अभी आईसीआई का अध्यक्ष किसे बनाया गया था हाल ही में, सोचिए सोचिए, दिमाग पर जोर डालिए, मैंने आपको पढ़ाया था देवाशीष मित्रा जी को, किसे, देवाशीष मित्रा जी को, ठीक है। और यहां पर यह पुरस्कार मिला है रेलटेल कंपनी को, किसे मिला, रेलटेल कंपनी को, याद रखेगा। हाल ही में अठारहवां स्वर्गीय माधवराव लिमये पुरस्कार किसे दिया गया, तो यह पुरस्कार दिया गया नितिन गडकरी जी को, ठीक है, ये भी याद रखेगा। गणतंत्र दिवस परेड पर पॉपुलर चॉइस अवार्ड ये किस राज्य को दिया गया, भाई हर राज्य ने अपनी अपनी झांकी प्रस्तुत किया, ठीक है। तो इसमें पॉपुलर चॉइस अवार्ड जो मिला वो महाराष्ट्र को मिला, जबकि सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार किसे दिया गया, उत्तर प्रदेश को दिया गया। उत्तर प्रदेश की झांकी में दो चीजें प्रस्तुत की गई थी, एक एक जिला एक उत्पाद ओडीओपी जिसे आप कहते हैं, और दूसरा था काशी विश्वनाथ कॉरिडोर, ठीक है। ये दोनों बातें आप याद रखिएगा जो उत्तर प्रदेश की तरफ से प्रस्तुति की गई थी झांकी में, ठीक है। करा वीरता के लिए पुलिस पदक का सम्मान में सर्वाधिक पुलिस पदक जो है किस राज्य ने जीता है? तो सबसे ज्यादा जम्मू कश्मीर पुलिस ने जीता है। किस लिए जीता है? तो जम्मू कश्मीर पुलिस ने आतंकवाद का सफाया करने के लिए बहुत ही मेहनत किया। ऑपरेशन खत्म सुना होगा दोस्तों, ये जम्मू कश्मीर पुलिस ने चलाया था आतंकवादियों का सफाया करने के लिए, इसीलिए सबसे ज्यादा वीरता पुरस्कार जो मिला है ये जम्मू कश्मीर पुलिस को मिला है। सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार ये व्यक्तिगत श्रेणी में दोस्तों किसे दिया गया? तो ये दिया गया प्रोफेसर विनोद शर्मा जी को, ठीक है, याद रखेगा विनोद शर्मा जी को ये आपदा प्रबंधन पुरस्कार दिया गया, ठीक है, इसे याद रखेगा। ढाका इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में किस भारतीय फिल्म को चुना गया? तो एक मूवी थी दोस्तों कुझंगल, क्या नाम है? कुझंगल, उसे चुना गया यहाँ पे। हाल ही में किस फिल्म को ऑस्कर 2022 में नॉमिनेशन के लिए भेजा गया है? तो भारत से दो मूवी भेजी गई है, एक है आपका जय भीम मूवी और दूसरा है मरक्कर द अरेबियन सी, ठीक है, याद रखेगा ये दोनों मूवी अभी ऑस्कर में नॉमिनेशन के लिए भेजी गई है। आगे देखते हैं कि नॉमिनेशन होता है नहीं होता है, क्या बातें हैं वो देख लिया जाएगा, ठीक है। असम सरकार द्वारा असम वैभव पुरस्कार किसे दिया गया? तो यह पुरस्कार दिया गया रतन टाटा को, ठीक है, असम वैभव पुरस्कार। इसी प्रकार बिहार सरकार के द्वारा बिहार विभूति सम्मान किसे दिया गया था? रोहित कुमार जी को, वो भी आप याद रखिएगा, ठीक है। तो इसी तरह के सवाल दोस्तों बनते हैं, आपसे परीक्षा में पूछे जाते हैं, घबराने वाली बात नहीं, जब आप साथ में जुड़े रहेंगे और अच्छे से रिवीजन करते चलेंगे तो सारी चीजें याद हो जाएंगी, ठीक है। <coughs> चलिए थोड़ी सी तबीयत गड़बड़ चल रही है, बाकी कोई दिक्कत नहीं। हाल ही में खबरों में रहा क्रिसमस रोज, ये किस प्रजाति से दोस्तों संबंधित है? क्रिसमस रोज, ठीक है। आजकल मैं आपसे बोलता हूं कि एक्चुअली में क्या ऐसा है, मैं क्वेश्चंस क्यों उठाता हूं, ठीक है। ये 10 क्वेश्चन मैंने कल बोला था तो कुछ बच्चों ने कमेंट भी किया उस पर, ठीक है, कि सर जो आप पढ़ाते हैं ये कैसे डिसाइड करते हैं कि नहीं यही क्वेश्चन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो देखो पहला प्रश्न तो क्यों इंपॉर्टेंट है आप भी जानते हो, Dadasaheb Phalke पुरस्कार, आप पेपर उठा के देखो, Dadasaheb Phalke पुरस्कार से कोई न कोई प्रश्न जरूर बनता है। इसीलिए Dadasaheb Phalke पुरस्कार का जो इवेंट चल रहा था इसमें जितने भी अवार्ड दिए गए वो सभी अवार्ड मैंने यहाँ रख दिए, आप PDF Download करिए इत्मीनान से और उसे पढ़ लीजिए, ठीक है। इसलिए वो प्रश्न इंपॉर्टेंट था। ये प्रश्न क्या था दोस्तों मैं बता दूं, ये खबरों में रहा क्रिसमस रोज। एक्चुअली में क्या था मामला, कुछ ऐसा था, आपने धनुषकोटि का नाम सुना है? नहीं सुना? सुना है, कुछ बच्चे जानते होंगे। एडम ब्रिज का नाम सुना होगा, राम सेतु का नाम सुना होगा, तीनों एक ही का नाम है, अलग नाम नहीं है, ठीक है। भगवान श्री रामचंद्र जब भारत से दोस्तों श्रीलंका जा रहे थे तो उन्होंने एक पुल का निर्माण किया था, ठीक है, लंका जाने के लिए, क्योंकि आ, आ, वो माता सीता आ, को जो हर ले गया था रावण, उनसे अब लड़ाई लेने का समय आ चुका था, तो ये रास्ता बनाया गया था भगवान श्री रामचंद्र के द्वारा, ठीक है। तो श्रीलंका की तरफ से दोस्तों कुछ तितलियां, कुछ मतलब दो चार नहीं, कई हजार नहीं कई लाख तितलियां दोस्तों कुछ दिनों पहले उड़ान भरते हुए नजर आई। तितलियां, ये तितलियों की एक प्रजाति है क्रिमसन रोज, ठीक है। तो इसीलिए दोस्तों ये चर्चा में रहा, ठीक है, कि ऐसी एंटीक टाइप की तितलियां एक भारी झुंड में देखी गई तो चर्चा में रहा। और कभी-कभी ऐसे ऊटपटांग वाले सवाल भी आपसे परीक्षा में पूछे जाते हैं। हम लोग सोचते हैं जो बहुत ज़्यादा अच्छी किताब है वो पूछेगा, कोई खास अपॉइंटमेंट वो पूछेगा, लेकिन आप कभी-कभी पाते हैं अपने पेपर में कि ऐसे सवाल भी बनते हैं, ये इन्वायरमेंट से जुड़े हुए सवाल हैं, याद रखेगा। अभी मैं आपको याद दिलाऊं तो हाल ही मैंने आपको पढ़ाया था एक मेढक के बारे में जिसका नाम ग्रेटा थुनबर्ग के नाम पे रखा गया था, ठीक है, वो एक अलग ही प्रजाति का मेढक था। तो इस तरह के बहुत सारे सवाल बनते रहते हैं। फिलहाल याद रखिएगा ये तितली की एक प्रजाति है, क्रिमसन रोज इसका नाम है, याद रखिएगा, ठीक है। और श्रीलंका की ओर से रामेश्वरम द्वीप के सबसे दक्षिणी सिरे पर स्थित धनुषकोटि से हजारों क्रिमसन रोज तितलियों को उड़ते देखा गया है और तब यह चर्चा में था। चलिए मैं आपको लेके चलता हूं दोस्तों, पर्यावरण से संबंधित कुछ अच्छे सवालों के बारे में बताता हूं, ठीक है, और पढ़ते हैं क्या इंपॉर्टेंट है। पहला सवाल ये हो गया। दूसरा लिख रहा है, हाल ही में कौन सी company plastic waste neutral company बन गई है? कैसे दोस्तों? देखिए हर एक कंपनियों में प्लास्टिक का इस्तेमाल तो होता ही होता है। आप इवन Study91 की बात कर लीजिए, हालांकि हम लोग ज़्यादातर प्रयास करते हैं कि हम पर्यावरण को कम दूषित करने वाले चीज़ों का इस्तेमाल करें, लेकिन बहुत सारी चीज़ें मजबूरियां होती हैं, ठीक है। लेकिन एक ऐसी कंपनी की बात कर रहा हूं जो पूरी तरह से प्लास्टिक न्यूट्रल कंपनी बन गई है। ऐसा नहीं कि प्लास्टिक निर्माण नहीं करती, प्लास्टिक निर्माण करती है, उपयोग भी करती है, लेकिन ऐसे प्लास्टिक का निर्माण करती है जो पूरी तरह से क्या हो सकते हैं, रिसाइकल हो सकते हैं, यानी उनका पुनर्चक्रण किया जा सकता है, वो हमारे पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचाते। कंपनी का नाम है डॉबर, याद रखेगा, अच्छा सवाल है, ठीक है। कह रहा है कौन सा राष्ट्रीय उद्यान जितना कार्बन अवशोषित कर रहा है उससे ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड क्या कर रहा है, बाहर निकाल रहा है। वैसे तो आप जानते हैं दोस्तों पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, ऑक्सीजन छोड़ते हैं, लेकिन यहाँ चीजें उल्टी चल रही हैं। उस पूरे उद्यान से जितना कार्बन डाइऑक्साइड अवशोषित किया जा रहा है उससे कहीं ज्यादा उत्सर्जन किया जा रहा है। ये एक बड़ी घटना देखी गई है दोस्तों। मैं बात कर रहा हूं असम में स्थित Jim Corbett national park, sorry Jim Corbett कर रहा हूं यार, काजीरंगा की, ठीक है। जिम कार्बेट नेशनल पार्क दोस्तों ये असम में नहीं है, ये उत्तराखंड में है। इसका पहले नाम हेमिस राष्ट्रीय उद्यान हुआ करता था, अभी जिम कार्बेट कहा जाता है। उत्तराखंड में भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा भी उसे मिला हुआ है। मैं बात कर रहा हूं काजीरंगा की, जहां पर एक सींग वाले गैंडे पाए जाते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा यहाँ पर ऐसे में, अच्छा ऐसा हो कैसे गया, तो वहां की जो मिट्टी है दोनों, उस मिट्टी में कुछ ऐसे बैक्टीरिया पाए जाते हैं जो बहुत ज्यादा मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन करते हैं। मामला वृक्षों से नहीं है, मामला उन बैक्टीरियों से है, ये आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। भारत का पहला अन्य प्रभावी क्षेत्र आधारित संरक्षण उपाय साइट अभी किसे घोषित किया गया है, तो ये अरावली जैव विविधता पार्क को घोषित किया गया। अरावली पर्वत का नाम सुना होगा दोस्तों, दुनिया की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला में से एक जाना जाता है अरावली पर्वत श्रृंखला को, जो कि हरियाणा से लेकर राजस्थान तक फैली हुई है। हम लोग जनरली जानते हैं कि नहीं राजस्थान में अरावली पर्वत श्रृंखला है, बट आप जानिए, ठीक है, आप जानिए कि ये दिल्ली होते हुए हरियाणा तक गया हुआ है। और ये वाला जो बेल्ट की बात मैं कर रहा हूँ, ये हरियाणा बेल्ट की बात कर रहा हूँ, ठीक है। वैसे अरावली पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है, माउंट आबू है, जिसे हम गुरु शिखर के नाम से भी जानते हैं। वहां पर दिलवाड़ा का जैन मंदिर भी बना हुआ है, वो सब बातें भी आप याद रखिएगा। हाल ही में किस देश में प्लास्टिक की बर्फबारी हुई?
हमने तो बर्फबारी के बारे में सुना था, प्लास्टिक की भी बर्फबारी होती है क्या? हाँ, नैनो नैनो मतलब आकार के दोस्तों यहाँ प्लास्टिक के कण थे, लेकिन कई मिलियन टन कण थे दोस्तों जो कि उस बर्फबारी में देखे गए। यह घटना है स्विट्जरलैंड की, इसे भी आप ध्यान देंगे, ठीक है। आगे लिख रहा है किस स्थल को रामसर स्थल के रूप में अभी सूचीबद्ध किया गया है? तो अभी तक दोस्तों टोटल भारत में कुल सैंतालीस स्थान थे जो रामसर साइट में शामिल किए गए थे। अभी दो स्थानों को और शामिल किया गया है, एक खिजादिया पक्षी अभ्यारण्य है और एक आपका बखीरा पक्षी अभ्यारण्य है, ये दोनों याद रखें। खिजादिया दोस्तों आपके गुजरात में है और बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य दोस्तों उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर में स्थित है। इसी प्रकार अब रामसर स्थलों की कुल संख्या भारत में कितनी हो गई है? उनचास हो गई है। तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा, परीक्षा में यह भी पूछा जाता है। और उत्तर प्रदेश के अंदर दोस्तों संख्या कितनी हो गई है? तो उत्तर प्रदेश में संख्या हो गई दस, पहले नौ था, अब बखीरा पक्षी अभ्यारण्य जब से जुड़ गया है तब से इनकी संख्या हो गई दस, ठीक है, इसे भी याद रखेगा। करा आर्थिक मामलों के विभाग द्वारा हाल ही में जारी सर्वेक्षण, आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार भारत वन क्षेत्र बढ़ाने के मामले में कौन से स्थान पर? दुनिया में जितना ज्यादा वनों की वृद्धि हो रही है अगर उसमें काउंट किया जाए तो भारत का स्थान तीसरा बनता है। याद रखेगा हर दो साल पे वन स्थिति रिपोर्ट जारी की जाती है। इसके पहले 2019 की वन रिपोर्ट जारी की गई थी, अब 2021 की वन रिपोर्ट जारी की गई है, ठीक है। तेली नीलापुरम अंतर्राष्ट्रीय पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो यह अभी चर्चा में चल रहा था दोस्तों, यहाँ पक्षियों की गणना की जा रही थी इसलिए चर्चा चल रहा था। यह आंध्र प्रदेश में स्थित है तेली नीलापुरम, इसको भी याद रखेगा, ठीक है। तो ये सब अच्छे अच्छे सवाल हैं, आप ध्यान रखें। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। कह रहा खजुराहो नृत्य महोत्सव यह किस राज्य में आयोजित किया जाने वाला एक प्रसिद्ध कार्यक्रम है? दोस्तों आप लोगों ने नाम तो सुना ही होगा खजुराहो के मंदिर का, ठीक है। खजुराहो का नाम सुना होगा। खजुराहो में दोस्तों सेक्स टेम्पल भी स्थित है, आप सभी जानते होंगे, ठीक है। खजुराहो, ठीक है, क्योंकि वहां नग्न अवस्था में बहुत सारी मूर्तियां हैं, तो खजुराहो का मंदिर, इसका निर्माण दोस्तों किसने कराया था आपको पता होगा। इसका निर्माण कराया था चंदेल शासकों ने। कब कराया था दोस्तों? तो 950 ईस्वी से 1050 ईस्वी के बीच में दोस्तों इसका निर्माण कराया गया था चंदेल शासकों के द्वारा। और ये मंदिर स्थित कहाँ है? ये मंदिर स्थित है आपके मध्य प्रदेश में, और वहीं पर यह खजुराहो नृत्य महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है, ठीक है। मैं आपसे कुछ अच्छे सवाल और भी पूछता हूं। चलिए आप मुझे बताइए कि अजंता की गुफाओं का निर्माण किसने कराया? अजंता की गुफाओं का निर्माण याद रखेगा, जिसे कोई नहीं जानता वो गुप्त है, तो गुप्त शासकों के द्वारा कराया गया था, ठीक है, इसका निर्माण कराया गया था। उसी तरह कभी अगर आपसे एलोरा की गुफाओं के बारे में पूछ दे, एलोरा, एलोरा की गुफाओं के बारे में पूछ दे तो बताइए एलोरा, रा से पकड़िएगा राष्ट्रकूट, ठीक है, तो याद रखिएगा राष्ट्रकूट शासकों के द्वारा एलोरा की गुफाओं का निर्माण कराया गया। ये सभी बातें आपसे इतिहास में पूछे जाने वाले अच्छे अच्छे सवाल है, ठीक है। फिलहाल के लिए आप इतना ही ध्यान दीजिए कि खजुराहो नृत्य महोत्सव का आयोजन कहाँ पे किया गया था, तो याद रखिएगा वो मध्य प्रदेश में। <coughs> इसी तरह दोस्तों आपने हाल ही में पढ़ा था तानसेन संगीत उत्सव के बारे में। किसके बारे में? तानसेन संगीत उत्सव के बारे में दोस्तों आपने पढ़ा होगा, ठीक है। और इसका ये जो महोत्सव था ये कहाँ पर आयोजित किया गया था? ये आयोजित किया गया था दोस्तों ग्वालियर में, ठीक है। ग्वालियर भी कहाँ दोस्तों? यह भी आपके एमपी में है, तो इसे भी आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। फिलहाल के लिए आपका उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, इसको आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। यहाँ बहुत सारी बातें लिखी गई हैं, आप पढ़ सकते हैं। चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ दोस्तों आर्ट एंड कल्चर की तरफ और बताता हूँ कि आर्ट एंड कल्चर से जुड़े कौन कौन से सवाल हैं जो हम लोग करंट अफेयर में पढ़ते रहते हैं, ठीक है। रिविजन करिए, जितना ज्यादा रिवीजन होगा उतनी ज्यादा चीजें आपको याद होंगी, तैयार होंगी। ये आप ही के लिए मैं रिवीजन कराता हूं। अगर ये रिवीजन न रहता तो सोचिए क्लास और भी छोटी हो जाती, लेकिन मजबूरी, आप इसे मानिए कि नहीं, रिवीजन मुझे करना ही करना है, बिना रिवीजन के हमें आगे नहीं बढ़ना है, ठीक है। चलिए तो पहला सवाल ये हो गया। दूसरा लिख रहा है, भारत सरकार ने किस राज्य में मेदाराम जतारा महोत्सव के लिए 2.25 करोड़ रुपए दोस्तों फंडिंग किया है। मैंने आपको बताया था कि देश का सबसे बड़ा मेला तो कुंभ मेला है, लेकिन देश का दूसरा सबसे बड़ा मेला कौन सा है? तो तेलंगाना राज्य में मनाया जाने वाला यही मेदाराम जतारा महोत्सव है, याद रखेगा, ठीक है। तो ये मेदाराम जतारा महोत्सव ये कहाँ मनाया जाता है? याद रखेगा तेलंगाना में मनाया जाता है। हाल ही में मारू महोत्सव या मरु महोत्सव या जैसलमेर महोत्सव कहाँ मनाया गया? तो यार जैसलमेर का नाम कौन नहीं जानता, ये तो राजस्थान में स्थित है, ठीक है, तो वहीं पर मनाया गया। मरु, मरु माने मरुस्थल हो गया, ठीक है, मरुस्थल में मनाया जाने वाले महोत्सव है। कंछोट उत्सव दोस्तों ये किस भारतीय राज्य या किस केंद्र शासित प्रदेश में मनाया गया? तो कंछोट उत्सव मनाया जाता है जम्मू कश्मीर राज्य में, ठीक है, इसको भी याद रखिएगा आप। कंछोट, एक इसी तरह कंछोट है। एक हम लोगों ने पढ़ा था कचाई लेमन फेस्टिवल, याद है आपको? कचाई लेमन फेस्टिवल वो आपके मणिपुर राज्य में मनाया जाता है, उसे भी आप ध्यान रखेंगे। कर हाल ही में किस मंदिर को विश्व विरासत सूची में अभी नामित किया गया है? ठीक है, विश्व विरासत सूची में क्या क्या नामांकन करने के लिए भेजा गया है? ये दोस्तों कौन सा मंदिर है? याद रखिएगा होयसल मंदिर का नाम सुना होगा साउथ इंडिया में, ये वही है, ठीक है। तोरग्या महोत्सव दोस्तों अभी कहां पे मनाया गया? तोरग्या महोत्सव ये मनाया गया अरुणाचल प्रदेश में, इसे भी आप याद रखेंगे, ठीक है। स्पुतनिक ग्लस्टर फेस्टिवल कहां मनाया गया? स्पुतनिक ग्लस्टर फेस्टिवल याद रखेगा, यह फेस्टिवल आपके लद्दाख राज्य में मनाया गया है, ठीक है। तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड पर किस राज्य की झांकी में पाल और दादवाव गांव के हुए नरसंहारों को प्रस्तुत किया गया? तो याद रखेगा अंग्रेजों ने इन इन गांवों में क्या किया था, बहुत सारे निहत्थे व्यक्तियों को भून डाला था। जैसा कांड आपके जलियांवाले बाग में हुआ था वैसा ही कांड गुजरात के पाल और दादवाव गांव में हुआ था। शायद आप नहीं जानते हैं, लेकिन इस बार की झांकी में यही प्रस्तुत किया गया, ठीक है। हालांकि पॉपुलर चॉइस अवार्ड जो जीता वो महाराष्ट्र की झांकी ने जीता है और सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार उत्तर प्रदेश को दिया गया है, बट इसे भी आप याद रखेंगे, ठीक है। पंडित जसराज कल्चरल फाउंडेशन की आधारशिला भी रखी गई, मोदी जी ने रखा, ठीक है। आप बताइए मुझे पंडित जसराज जी किस घराने से बिलोंग करते थे? कभी अगर सवाल बनाना तो बताइएगा मेवाती घराने से। कहां से? मेवाती घराने से बिलोंग करते थे पंडित जसराज जी, ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। The founders, the founders the story of PayPal. दोस्तों आपने पेपाल का नाम सुना होगा, आपने नाम सुना पेपाल का, ठीक है।
पेपाल का नाम सुना होगा। जैसे दोस्तों अपने यहाँ पेटीएम चलता है ना, वैसे ही पेपाल एक बहुत बड़ी कंपनी है। ये उस कंपनी के इतिहास के बारे में दोस्तों, कैसे उस कंपनी का स्टार्टअप हुआ, कैसे आज वो इतनी बड़ी कंपनी हो गई, बहुत बड़ी कंपनी, इंटरनेशनल कंपनी है दोस्तों। पेपाल आप नाम सुने होंगे, ठीक है, मोबीक्विक हो गया, पेपाल हो गया, ये सब ध्यान दीजिए, ठीक है। तो दोस्तों कह रहा ये पुस्तक लिखा किसने? कह रहा नीना राय ने नहीं, नीना राय ने नहीं लिखा है, जिमी सोनी ने, विजय कुमार ने, उमा दास गुप्ता ने। याद रखेगा इस किताब को लिखा है जिमी सोनी ने। किसने लिखा है? जिमी सोनी ने। पेपल जो कंपनी है, ठीक है, एक मल्टीनेशनल कंपनी है, उस कंपनी के इतिहास के बारे में दोस्तों बताया गया कैसे कंपनी शुरू हुई और आज 70 बिलियन डॉलर की कंपनी बन चुकी है। ये पूरा वही इतिहास यहाँ पर बताया गया, ठीक है, तो इसके बारे में बताया गया। चलिए मैं आपको ले चलता हूँ दोस्तों अच्छी अच्छी किताबों के बारे में बताना। भाई अपना समय मुझे पेपाल पे क्यों नष्ट करना, अपने पास तो और भी काम है ना। और काम क्या है कि हम पेपाल के साथ साथ 10-12 और किताबों के बारे में पढ़ लें, ताकि भूले भटके चीजें हमें याद हो जाएं कैसे भी करके। तो पहले तो याद रखेगा द फाउंडर्स, ये किताब किसने लिखा है, तो नाम याद रखेगा जिमी सोनी ने लिखा है, ठीक है। दूसरा कल हम लोगों ने पढ़ा था अ हिस्ट्री ऑफ श्रीनिकेतन, ठीक है, a history of Sriniketan Rabindranath Tagore, ये किताब दोस्तों भी चर्चा में चल रही थी, उमादास गुप्ता की रचना है, ये भी अच्छा सवाल है। हाल ही में dignity in a digital age making tech work for all of us, ये किताब किसने लिखा है? कल ही हम लोगों ने पढ़ा था, ये किताब लिखा है रो खन्ना ने, ठीक है, और ये अमेरिकियों के जीवन शैली के बारे में बताती है किताब, ठीक है। चर्चित पुस्तक ह्यूमन, ह्यूमन पर दोस्तों किताब आई थी जिसे सैमुअल मोएन ने लिखा था, ठीक है, जिसमें तमाम प्रकार की युद्धों के बारे में बताया गया, विश्व युद्धों का वर्णन किया गया। चर्चित पुस्तक how to prevent the next pandemic, ये किताब लिखा किसने है? एक बहुत ही बड़े व्यक्ति हैं, मतलब बहुत ही धनी व्यक्ति हैं, दुनिया के सबसे धनी व्यक्तियों में एक समय नाम इनका हुआ करता था, आज पहले स्थान पे एलोन मस्क आ चुके हैं, यह नाम है बिल गेट्स का, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट कंपनी इन्हीं के दोस्तों, उन्हीं के द्वारा ही लिखा गया। भारत अफ्रीका संबंध पर दोस्तों एक किताब लिखा है, ठीक है, पहले भी राजनयिक रह चुके हैं और एक किताब लिखा गया किसके द्वारा, तो याद रखिएगा राजीव भाटिया साहब के द्वारा, राजीव भाटिया जी के द्वारा। हाल ही में चर्चित पुस्तक अटल बिहारी वाजपेयी किसके द्वारा लिखा गया, तो अटल बिहारी वाजपेयी भारत के पूर्व प्रधानमंत्री रह चुके हैं, उनके ऊपर किताब लिखा है सागरिका घोष ने, ठीक है, तो ये भी याद रखेगा, यहाँ देखिए सागरिका घोष लिखा हुआ है, ठीक है। हाल ही में चर्चित पुस्तक का गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा, ये किताब किसने लिखा है, तो नवदीप सिंह गिल जी ने लिखा है। तमाम खिलाड़ियों के ऊपर दोस्तों नवदीप सिंह गिल जी की बहुत सारी किताबें आ चुकी हैं, ऐसा नहीं कि पहली बार आई है, बहुत सारी किताबें इन्होंने लिखा है। हाल ही में चर्चित पुस्तक ऑपरेशन खत्म किसने लिखा है, तो मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि ऑपरेशन खत्म जम्मू कश्मीर पुलिस के द्वारा चलाया गया एक अभियान है जिसमें जम्मू कश्मीर राज्य से आतंकवादियों का सफाया किया गया था और उसी के ऊपर एक किताब लिखा गया। इस किताब को दो लोगों ने लिखा है, आर सी गंजू ने और अश्वनी भटनागर जी ने, ठीक है। तो ये दोनों नाम आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। करा 22 फरवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? थोड़ा सा हटके सवाल दे दिया, हर बार दिवस का जो सवाल आता है कूट वाले सवाल में बना के देता हूं बेसिकली आपको, बट आज मैंने कहा थोड़ा सा अलग करते हैं, ठीक है। तो 22 फरवरी को दोस्तों कौन सा दिवस मनाया जाता है? लिख रहा विश्व चिंतन दिवस, विश्व अहिंसा दिवस। अहिंसा दिवस दोस्तों आप सभी को याद होगा, लाल बहादुर शास्त्री जी और महात्मा गांधी जी की जयंती भी इसी दिन है। पूरी दुनिया में विश्व अहिंसा दिवस मनाया जाता है 2 अक्टूबर को, ठीक है, 2 अक्टूबर को। विश्व शिक्षा दिवस की बात करें दोस्तों तो देखिए विश्व, ये भारतीय शिक्षा दिवस की बात नहीं कर रहा, विश्व शिक्षा दिवस की बात कर रहा है। तो याद रखिएगा यहाँ पर मुझे दो तीन चीजें मिला, कहीं कहीं पर दोस्तों मिल रहा है 14 अप्रैल लिखा हुआ, याद रखिएगा। कहीं कहीं पर दोस्तों 24 जनवरी मिल रहा है लिखा हुआ, ठीक है, 24 जनवरी ये इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन है, ठीक है, ये वाला। और ये 14 अप्रैल को दोस्तों आपको पता होगा भीमराव अंबेडकर जी का जन्म हुआ था, और कहीं कहीं पर दोस्तों 5 अक्टूबर मिल रहा है, ठीक है। तो आप ना ये चारों तीनों याद रखिए, ठीक है, ये तीनों याद रखिए। केवल किसके संबंध में दोस्तों याद रखिएगा, किसके संबंध में, ये विश्व शिक्षा दिवस की बात कर रहे हैं। अब देखिए जैसे अगर 14 अप्रैल की बात करें तो 14 अप्रैल को संयुक्त राष्ट्र संघ यानी जो अपना यूएनओ है ना उसने घोषित किया था, ठीक है, याद रखिएगा। इस प्रकार से अलग अलग है, ये 5 लिखा हूं, ठीक है, ऐसे मिटा दीजिए इसको, 5 अक्टूबर लिखा हूं, ठीक है। और एनजीओ दिवस की अगर मैं बात करूं दोस्तों कि विश्व एनजीओ दिवस कौन मनाया जाता है, तो याद रखिएगा ये हर साल 27 फरवरी को मनाया जाता है। कब? 27 फरवरी को। तो बचा अपने पास क्या, याद रखिएगा 22 फरवरी को यही चलता है चिंतन दिवस, ठीक है, चिंतन दिवस चलता है, ठीक है। तो कभी परीक्षा में आए तो आप समझिए, आप डेज के ऊपर भी अपनी पकड़ बना के रखिए, क्योंकि परीक्षा में सवाल यहां से भी बनते हैं और जरूरी नहीं कि जो आपको आता है परीक्षा में वही पूछा जाएगा, ठीक है, परीक्षा में कुछ भी आ सकता है। तो इन बातों का आप विशेष ध्यान दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप बहुत सारी बातें पढ़ सकते हैं। मैं आपको बता देता हूं दोस्तों कि इस बार का थीम क्या था। थीम ही दोस्तों ज्यादातर पूछता है, तो हमारा विश्व हमारा समान भविष्य, our world our equal future, ठीक है, यानी हमारा एक समान भविष्य, यही इस बार का थीम था विश्व चिंतन दिवस, जो कि मनाया जा रहा है 22 फरवरी को, ठीक है। 27 वाला भी याद रखेगा विश्व एनजीओ दिवस है। दोस्तों ये फरवरी के इंपॉर्टेंट डेज हैं, केवल फरवरी के, ठीक है। मैं चाहता तो यहाँ जनवरी भी अटैच करता, बट फरवरी में हम लोग जो जो पढ़े हैं एक बार आप रीड कर लीजिए। जैसे कि एक फरवरी, एक, एक तारीख को मनाया जाता है दोस्तों भारतीय तटरक्षक दिवस, 2 तारीख को विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है। आज ही हम लोगों ने पढ़ा ना कि भारत में आर्द्र भूमियों की संख्या कितनी हो गई है, 49 हो गया है, ठीक है, और उत्तर प्रदेश में 10 हो गया है। तो 2 फरवरी को वेटलैंड डेज मनाया जाता है। 2 फरवरी को दोस्तों आर्य जागरूकता दिवस भी मनाया जाता है। 4 तारीख को विश्व कैंसर दिवस भी मनाया जाता है और श्रीलंका का इस दिन जो है स्वतंत्रता दिवस भी मनाया जाता है या उसका राष्ट्रीय दिवस है। 8 फरवरी को सुरक्षित इंटरनेट दिवस है। 10 को विश्व दलहन दिवस है। 10 को 2 दिवस है दोस्तों, विश्व दलहन दिवस भी है और राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस भी है, ठीक है, वो भी याद रखेगा। 11 को विश्व बीमार दिवस है, ये कृमि मुक्ति दिवस 10 को आ गया। 11 को विज्ञान में महिलाओं और लड़कियों के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय दिवस है, ये भी 11 तारीख को है, ठीक है, याद रखेगा। और 11 को ही दोस्तों आपका क्या था, विश्व बीमार दिवस था, ठीक है। 12 को राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस है, उत्पादकता उपभोक्ता की बात नहीं करो, उत्पादकता दिवस है। 13 तारीख को भारतीय राष्ट्रीय महिला दिवस है, जबकि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को मनाया जाता है। इस दिन सरोजिनी नायडू का जन्मदिन है, इसलिए दोस्तों 13 फरवरी को क्या मनाया जाता है, यह अंतरा-, भारतीय राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय नहीं, इंडियन का है, ठीक है, नेशनल है। 20 फरवरी को विश्व सामाजिक न्याय दिवस है, 21 को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस है, 22 को विश्व चिंतन दिवस हो गया, ठीक है। तो इस तरह से आप चीजों को याद रखिएगा। इसी फरवरी में आपको क्या मिलने वाला है, आपको एनजीओ दिवस भी मिलने वाला है, आपको विज्ञान दिवस मिलने वाला है, तो ये सब भी मिलेंगे जो काफी बार आपसे आपकी परीक्षा में पूछे गए हैं, ठीक है। एक बात और ध्यान देखिए, Study91 पर जो हमारा बेस्ट ऑनलाइन कोर्स चल रहा है दोस्तों, वो हिंदी का कोर्स चल रहा है। एक मौका सिर्फ आप हमें दीजिए और हिंदी इंडिविजुअल का बैच ज्वाइन कीजिए। अगर आपको मजा ना आया तब बताइएगा, ठीक है। और अब तो Study91 की किताबें भी आ चुकी हैं दोस्तों, तो किताबें आ गई हैं तो आप अपने जो नियरेस्ट बुक स्टॉल है वहां से या तो परचेज कर लीजिए, या तो आप ही लोगों की सुविधा के लिए भाई ये किताबें आपके घर तक भेजी जा रही है, ठीक है। बाई पोस्ट जा रहा है, ठीक है। और 3 से 4 दिनों में दोस्तों पोस्ट के माध्यम से ये किताबें 4 दिन 5 दिन भी हो सकता है, ठीक है, ये किताबें आपके घर तक चली जा रही हैं। कोई डिलीवरी चार्ज आपको नहीं देना है, कोई शिपिंग चार्ज नहीं देना है, बस जो बुक की कीमत है आपको वही बियर करना है। चाहे आप एक किताब लो, चाहे दो लो, चाहे तीन लो, कहीं किसी तरह का कोई जो है हम लोगों ने यहाँ पर कोई सेल्स का कोई फंडा नहीं बनाया, ठीक है। तो आप आइए और ज्वाइन करिए। प्लस जो बच्चे गांव के हैं ना, कोई भी बैच अगर आप Study91 का ज्वाइन करते हैं तो आप किसी भी क्लास को डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। क्या होता है बफरिंग का देखिए बहुत इशू रहता है गांव में कि सर इंटरनेट ही नहीं चलता, तो नेट नहीं चलता तो रात को एक काम करो, वीडियो को डाउनलोड कर लो, दिन में आराम से बैठ के स्टडी करो, ऐसे भी आप काम कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कर भारत की पहली जैव सुरक्षा स्तर 3 मोबाइल प्रयोगशाला का उद्घाटन किस राज्य में किया गया, ठीक है। ये काफी अच्छा सवाल दोस्तों। जब मैं इस सवाल को पढ़ा ना तो पहले मुझे एक बार पढ़ने में सवाल नहीं समझ में आया, ठीक वैसे ही जैसे एक बार पढ़ने पर आपको क्वेश्चन नहीं समझ में आया, ठीक है। तो मैंने इसको तोड़ा। आपको पता होगा दोस्तों प्रयोगशाला क्या होता है, एक तरह का लैब होता है, ठीक है। और मोबाइल प्रयोगशाला का मतलब क्या होता है दोस्तों, एक ऐसा लैब जो चलता फिरता हो, ठीक है, मोबाइल लैब, ठीक है। मोबाइल लैब माने कुछ ऐसा कि मोबाइल में थोड़ा लैब आ जाएगा, ठीक है। मोबाइल लैब का मतलब होता है कि जैसे दूर दराज के गांव में, जैसे मान लीजिए शहरों में पैथोलॉजी बने हुए हैं, ठीक है, तो आपको ब्लड सैंपल देकर कुछ भी चेक कराना तो आपने जांच करा लिया, लेकिन गाँव गाँव तो पैथोलॉजी है नहीं। तो अगर इस पैथोलॉजी को एक वैन में सेट कर दिया जाए सारे इक्विपमेंट के साथ और इस वैन को गाँव गाँव भेज दिया जाए तो हमारा कुछ ना कुछ उद्देश्य पूरा हो जाएगा ना। बस यही हो गया, क्या ये हो गया मोबाइल, ठीक है, ये मोबाइल प्रयोगशाला हो गई, याद रखेगा। तो ये दो बातें हो गई। अब बात आती दोस्तों ये स्तर 3 क्या है, तो दोस्तों ये इसका लेबल है, ठीक है, लेवल 3, ठीक है। जैसे गेम आप खेलते हैं तो गेम में भी लेवल होता है, ये लेवल 3 है। ये आगे वाला पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है, जैव सुरक्षा। अब जब इसके बारे में मैंने स्टडी किया, देखिए यार मैं कोई मशीन तो हूं नहीं, मैं भी आप ही की तरह हूं, ठीक है, एक साधारण आम इंसान, और सब कुछ मुझसे पूछ के तो क्वेश्चन बनता नहीं है, ठीक है, तो मुझे भी कहीं ना कहीं पढ़ना पड़ता है। तो जब मैं सोचा कि यार है क्या चीज़, तो मुझे बड़ा गजब का चीज़ मिला दोस्तों। अभी एक बहुत बड़ा पेंडेमिक हुआ था कुछ दिनों पहले, 2 साल पहले, कोरोना, कोविड जिसे आप जानते हैं, बहुत सारे लोगों ने जान गंवाया और शायद लोगों को सबक ना मिला हो, लेकिन फिर भी हमारे सरकार को और लोगों को बहुत सारा सबक मिला। कुछ लोगों को नहीं मिला, ठीक है, उनको मिल भी नहीं सकता, लेकिन बहुत सारे लोगों को सबक मिला। सबक क्या मिला कि फ्यूचर में, आगे भविष्य में इस तरह की दिक्कतें ना हो। अच्छा, दिक्कत हुई क्यों थी? आप सभी को पता है कि चीन से, चीन के वुहान शहर से इस वायरस की शुरुआत हुई और धीरे-धीरे करके इसने पूरी दुनिया को अपनी चपेट में ले लिया। बहुत सारे लोगों ने अपनी जान भी गंवा दिया और आप तो हालात समझते हैं कि पिछले दो साल से देश के हालात क्या थे, ठीक है। जितने भी सेक्टर थे, इस कोरोना ने सभी सेक्टरों की कमर तोड़ दिया, ठीक है, सबकी, सबकी एक तरफ से कमर तोड़ दिया। तो आप ध्यान दीजिए। तो दोस्तों क्या हुआ ना कि आप मान सकते हैं कि जानवरों से महामारियां इंसानों तक आ रही हैं। कोई न कोई ऐसा वायरस था, कई बार सुनने में आया कि भाई चमगादड़ का वायरस था या फिर किसी चीज़ का वायरस रहा हो। कहने का मतलब हमने कई बार ऐसा देखा है कि जानवरों के जो बीमारियां हैं वो इंसानों तक आ रही हैं। क्यों? क्योंकि जानवरों को खाने वाला कौन है? इंसान है। एक ज़माने में जानवर इंसान को खाते थे, आज उल्टा हो गया है, आज इंसान जानवर को खाता है, ठीक है। आप चीन वगैरह चले जाएंगे ना तो वहाँ मतलब शायद ही ऐसा कोई चीज़ हो जिसे लोग ना खाते हो, मगरमच्छ तक खा जाते हैं। आप सोचिए, मगरमच्छ हो गया, कुछ भी, मतलब कुछ भी, ठीक है, कुछ भी, मतलब इतना आप एक बार यूट्यूब पे खोल के देखिए, आपको मिल जाएगा। तो क्या-क्या खाते हैं वो लोग, आपको ऑक्टोपस खाते हैं। तो अपने यहाँ तो अभी कल्चर में सब नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे हैवान आ चुके हैं अपने यहाँ भी जो इस चीज़ों की शुरुआत करें, तो फिर जाहिर सी बात है कि उनकी बीमारियां हमारे तक आएंगी, ठीक है। तो अब उस चीज़ पर दोस्तों उस लेवल पे जाके काम हो रहा है कि कैसे हम आगे टेस्टिंग करें दूर दराज के गाँव के क्षेत्रों में या फिर वन में जाकर दोस्तों हम लोग टेस्टिंग करें कि जो बीमारियाँ जानवरों में हैं वो व्यक्तियों में कैसे प्रवेश करती हैं, मतलब उसके ऊपर एक रिसर्च किया जाए, एक लैब किया जाए। और हर जगह तो लैब बनाया नहीं जाएगा, तो इसी तरह कहा गया एक मोबाइल प्रयोगशाला किया जा रहा है ताकि इन सारी चीज़ों के बारे के बारे में जानकारी मिले। तो काफ़ी अच्छा पॉइंट है, समझेंगे अगर आप उस माइंड से जिस माइंड से मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ। हालांकि यहाँ पे उतना समय नहीं होता है, लेकिन फिर भी आप जानिए। इसकी शुरुआत किया गया नासिक में, और नासिक पड़ता कहाँ? महाराष्ट्र में। तो जाहिर सी बात है उतना उत्तर क्या करेंगे आप, महाराष्ट्र करेंगे यहाँ पे अपना उत्तर, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, ठीक है। तो कह रहा है केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण राज्य मंत्री दोस्तों हैं भारती प्रवीण पवार, ठीक है, उन्हीं के द्वारा दोस्तों इस मोबाइल वैन की शुरुआत किया गया, मोबाइल प्रयोगशाला की शुरुआत किया गया, जो कि आगे जानवरों से मनुष्यों की तरफ आने वाले जो वायरल संक्रमण हैं उनकी जांच में मदद करेगा। एक लाइन की बात कहूँ तो बाकी बहुत सारी बातें दी गई हैं, उनको पढ़िए। तो भारत में पहली बार दोस्तों पेंडेमिक भी इतना बड़ा लेवल पर पेंडेमिक आया, तो पहली बार दोस्तों इस तरह की प्रयोगशाला बनाई जा रही है। चलिए हम लोग पढ़ लेते हैं कि पहली बार दोस्तों कौन-कौन सी चीज होती है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। पहला हो गया। दूसरा लिख रहा है नितिन गडकरी द्वारा किस नदी पर सबसे लंबे रेल सह सड़क पुल का निर्माण किया जा रहा है। रेल सह सड़क पुल का मतलब क्या है? अरे भाई एक ही पुल बनाया जा रहा है, उस पर रेलवे भी चलेगी और उसी पर जो है गाड़ियां भी चलेंगी। एक ऐसा पुल का निर्माण किया है जिसका उद्घाटन जाकर किया है नितिन गडकरी साहब ने, बिहार में किया, गंगा नदी पर किया गया, ठीक है। ये सब आप याद रखिएगा, ठीक है। नागरिक हवाई क्षेत्र में ड्रोन उड़ाने की अनुमति देने वाला पहला देश कौन बना? तो दोस्तों ड्रोन से तो ऐसे व्यक्तिगत सुरक्षा को बड़ा खतरा हो सकता है, बट याद रखिएगा सुरक्षा के दृष्टिकोण से इसे स्टार्ट किया गया। और इजराइल जो देश है उसने अभी जो है ये दिया है, अनुमति दिया है कि नागरिक क्षेत्र में भी ड्रोन उड़ाया जा सकता है, ठीक है। हाल ही में सेंट्रल जेल को, किस सेंट्रल जेल को अपना पहला एफएम रेडियो मिला? तो आपने नाम सुना होगा इंदौर का, ठीक है, इंदौर, इंदौर सेंट्रल जेल को दोस्तों ये अपना पहला एफएम रेडियो मिला है, याद रखेगा, ठीक है। अच्छा, लोग यहाँ करेंगे तो यहाँ पे जो अपराधी होंगे वो अपनी अपनी दास्तान सुनाएंगे, हो सकता है उन्हें पछतावा हो और वो अपने अंदर सुधार लाने का प्रयास करें। करा अपनी तरह की पहली स्किल एंड एंटरप्रेन्योरशिप यूनिवर्सिटी दोस्तों कहाँ बनाई जा रही है? तो यूनिवर्सिटी आपके कर्नाटक राज्य में बन रही है, याद रखेगा। हालांकि एक और, और अलग से स्किल यूनिवर्सिटी पूछ रहा था, अगर पूछा होता तो आप बताते असम में बन रहा है, उसे एशियन डेवलपमेंट बैंक के सहयोग से बनाया जा रहा है। 112 मिलियन डॉलर दोस्तों उसी के लिए फंड आया था, हाल ही में आपने पढ़ा था। ये skill and entrepreneurship development university है, इसे भी याद रखिएगा, ठीक है। राष्ट्रीय सिंगल विंडो सिस्टम के साथ एकीकृत होने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बना? तो जम्मू कश्मीर है, याद रखेगा, जहां पर सिंगल विंडो सिस्टम लाया जा रहा है कि एक ही खिड़की से आप कोई भी अपना काम करा लीजिए, आपको 10 सरकारी ऑफिसों के चक्कर नहीं काटने पड़ेंगे, ठीक है। किस सुरंग को वर्ल्ड ऑफ बुक रिकॉर्ड्स में दस हजार फीट की ऊंचाई पर स्थित सबसे लंबी सुरंग का दर्जा दिया गया? तो मैं बात कर रहा हूं अटल सुरंग का, इसे भी आप पढ़िए, ठीक है। भारत का सबसे बड़ा इग्लू कैफे जो अभी तक स्विट्जरलैंड में था, बट अभी स्विट्जरलैंड से बड़ा इग्लू कैफे, बर्फ का बना हुआ दोस्तों एक घर होता है जिसे हम इग्लू कहते हैं, दोस्तों वहां पे एक रेस्टोरेंट स्टार्ट किया गया। ये आपके कहां पर स्थित है? तो याद रखेगा ये गुलमर्ग सोनमर्ग का नाम सुना होगा ना, ये जम्मू कश्मीर है, वहीं पर दोस्तों ये बनाया गया है। करा गेल ने यानी gas authority of India limited ने प्राकृतिक गैस प्रणाली में हाइड्रोजन सम्मिश्रण के लिए कौन सी परियोजना की शुरुआत किया है, कहां पे किया है? तो इंदौर में ही दोस्तों किया गया, इंदौर मध्य प्रदेश में गेल ने इस परियोजना की शुरुआत किया, ठीक है, इसे भी याद रखेगा। करा भारत और किस देश ने पूर्वी ब्रिज सिक्स वायु अभ्यास शुरू किया? एक्चुअली पूर्वी ब्रिज कुछ नहीं दोस्तों, इसका नाम है ईस्टर्न, क्या नाम है दोस्तों, याद रखेगा ईस्टर्न ब्रिज, क्या नाम है, ईस्टर्न ब्रिज सिक्स, ठीक है। ये एक वायुसेना अभ्यास है, ये भारत किस देश के साथ करता है? तो याद रखेगा भारत करता है यह ओमान देश के साथ। किसके साथ? ओमान देश के साथ दोस्तों यह अभ्यास करता है, ठीक है। तो याद रखेगा ओमान यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। फ्रांस मत करेगा, फ्रांस के साथ गरुड़ अभ्यास चलता है, कुवैत भी मत करेगा दोस्तों, सऊदी अरबिया मत करेगा, सऊदी अरबिया के साथ अल हिंद नाम का एक अभ्यास करता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ओमान हो जाएगा। दोस्तों इसके पहले मैंने अभी पढ़ाया था कि अमेरिका और बांग्लादेश, ठीक है, यूएस और कौन कर रहा था दोस्तों, बांग्लादेश एक अभ्यास कर रहे थे, ठीक है। आपको याद होगा जो अभी हम लोगों ने रिसेंट में पढ़ा, नाम याद है क्या आपको, बताइए, भूल गए, बहुत जल्दी भाई आप लोग भूलते हैं, ठीक है। सोचिए सोचिए, थोड़ा दिमाग पे जोर डालिए, ठीक है, क्योंकि हर सवालों के जवाब अगर मैं खुद देना शुरू कर दूं तो अभी सोचिए कल आपने पढ़ा और इतना जल्दी जल्दी भूलेंगे तो कैसे काम चलेगा, ठीक है।
चलिए एक हिंट देता हूं, साउथ करके था, आप तो बता दो यार, आप तो बता दो, बड़ा बेइज्जती कराते हो, ठीक है। चलो इसको पढ़ रहे हैं दोस्तों। अच्छा, ओमान की राजधानी कहाँ है? ओमान की राजधानी मस्कट है, याद रखिएगा। और उसी के साथ वो ओमान जो देश है वो भारत के साथ इस तरह के हाँ, वायुसेना अभ्यास कर रहा है, ठीक है। तो पहला सवाल ये है। दूसरा लिखिएगा, हाल ही में किस देश ने भारत को सभी अनुबंधित सत्तर हजार सेवेंटी थाउजेंड ए के टू जीरो थ्री ये असॉल्ट राइफल दोस्तों भारत खरीद रहा है किस देश के साथ? फ्रांस से खरीद रहा है, ठीक है, सॉरी रूस से खरीद रहा है, फ्रांस नहीं, ठीक है, रूस से खरीद रहा है। और डील हुई थी छह लाख सत्तर हजार राइफल्स की, ठीक है, जिसमें सत्तर हजार राइफल्स हमको रूस ने दे दिया है, बाकी के छह लाख राइफल्स ये बनाए जाएंगे, मैन्युफैक्चर किए जाएंगे भारत में, तो ये भी आप याद रखिएगा, ठीक है। ये असॉल्ट राइफलें हैं जिसे रूस से भारत क्या कर रहा है, खरीद रहा है, ठीक है। गलती से फ्रांस आ गया तो नाराज मत होएगा, ठीक है, राफेल डील वहां चलती है। करा कि नाटो सदस्य देशों का समुद्री अभ्यास नेपच्यून स्ट्राइक 22 का आयोजन किया गया। इसका आयोजन कहां पे किया गया था? तो इसका आयोजन हुआ था भूमध्य सागर के पास में, ठीक है। दिल्ली के इंडिया गेट पर अमर जवान ज्योति की लौ को, जो कि उन्नीस सौ बहत्तर से लगातार जल रही थी, उसे मिला दिया गया। कहां पर? तो उसे मिला दिया गया राष्ट्रीय युद्ध स्मारक लौ में, ठीक है। तो अब अमर ज्योति की लौ को मिला दिया गया राष्ट्रीय युद्ध स्मारक की लौ में। हाल ही में ऑपरेशन सर्द हवा, देखिए ऑपरेशन सर्द हवा हो, ऑपरेशन गर्म हवा हो, ये दोनों ही बीएसएफ के द्वारा चलाया जाता है, ठीक है। बीएसएफ के द्वारा चलाया जाने वाला ये एक ऑपरेशन होता है, ठीक है। गर्मी में और ठंडी में, जब बहुत ज़्यादा गर्मी होती है तब उसमें, और जब बहुत ज़्यादा ठंडी होती है तब ये ऑपरेशन चलाए जाते हैं बीएसएफ के द्वारा, ठीक है। चीन का मुकाबला करने के लिए ऑस्ट्रेलिया ने किस देश के साथ अभी रक्षा समझौता किया है? तो याद रखेगा भाई, आप जान रहे हैं कि चीन जो है प्रशांत महासागर में अपनी बढ़त बढ़ाते हुए चला जा रहा है। ऑस्ट्रेलिया और जापान ये दोनों नाटो कंट्री हैं और ये दोनों अपने में रक्षा समझौता किए हैं ताकि चीन की बढ़त को रोका जा सके, ठीक है। करा उस देश का नाम बताइए जिसने हाल ही में हाल ही में फ्रिगेट और सबमरीन से 10 नई सिरकॉन हाइपरसोनिक मिसाइलों की टेस्टिंग किया है। तो सिरकॉन नाम की हाइपरसोनिक मिसाइलों की टेस्टिंग रूस ने किया है, ठीक है, रूस ने, ये भी याद रखेगा। और पनडुब्बी से दागे जाने वाले दोस्तों कुछ मिसाइलों की टेस्टिंग भी रूस ने किया था, वो भी याद रखेगा, ठीक है। अभ्यास मिलन 2022 46 देशों के मेगा नौसैनिक युद्ध खेलों की मेजबानी कौन करने जा रहा है? तो 46 कंट्री यहां पर हिस्सा ले रहे हैं जिसकी मेजबानी भारत कर रहा है, ये भी याद रखेगा। कर हाल ही में किस देश ने परमाणु प्रतिष्ठानों की सूची आदान प्रदान किया? तो काफी समय बाद जाकर के भारत और पाकिस्तान ने अपने अपने यहाँ के परमाणु प्रतिष्ठानों की सूची का आदान प्रदान किया है, ये भी पढ़िए, ठीक है। भारतीय सेना ने हाल ही में किस राज्य में महू में, महू दोस्तों पड़ता है, महू स्थान है जहां पर जन्म हुआ था भीमराव अंबेडकर जी का, ये आपके मध्य प्रदेश में स्थित है, चौदह अप्रैल को उनका जन्म हुआ था। वहीं पर दोस्तों भारतीय सेना बना रही क्वांटम प्रयोगशाला, ये भी याद रखिएगा। हालांकि अभी भारत का पहला क्वांटम कंप्यूटर जारी किया गया था, ठीक है, और उसका नाम क्या था? सिमुलेटर टूल किट। क्या नाम था? सिमुलेटर टूल किट, वो भी याद रखिएगा। आईएनएस केसरी ने हाल ही में किस देश को खाद्य और सहायता, रक्षा सहायता मुहैया कराया? तो आईएनएस केसरी घूम घूम यही काम करता है, ठीक है, दूसरे देशों की सहायता करना, हेल्प करना, ठीक है। ये मोजाम्बिक देश को भी सहायता दिया है, ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। तो ये सभी डिफेंस से जुड़े हुए दोस्तों कुछ अच्छे सवाल थे जो Current Affairs में चर्चा में रहे, और जब जब इस तरह के सवाल आते हैं तब मैं आपको ये लिस्ट जरूर याद दिलाता हूं कि याद कर लीजिए। क्यों? क्योंकि अगर मैं डिफेंस के पिछले दस सवालों की बात करूं तो आप अगर मैं एक तरफ से पढ़ाता जाऊं, खूब अच्छे से पढ़ाता जाऊं, आप पीछे से भूलते जाओ, मतलब नहीं बनता है। मुझे आपका साथ तब तक देना है जब तक कि आपका सिलेक्शन ना हो जाए। फिर सिलेक्शन हो जाए तो भैया याद रखना हो तो रखिएगा, ना याद रखना हो तो कोई बात नहीं। मेरा काम आपको आपके गोल तक पहुंचाना है, आपको आपके लक्ष्य तक पहुंचाना है, इतना ही मेरे लिए काफ़ी है, ठीक है। आगे बढ़िए। कर प्रथम श्रेणी के पहले मैच में तिहरा शतक, जी हाँ दोस्तों 341 रन दोस्तों जड़ दिया इस खिलाड़ी ने, मतलब गजब का खिलाड़ी भाई, बिहार की धरती से बिलोंग करता है, ठीक है। अरे हाथों में जांगर बा, ठीक है, तभी ऐसा हुआ। तो याद रखें दोस्तों बिहार की धरती से बिलोंग करते हैं साकिब उल गनी, ठीक है। 341 रन दोस्तों वो भी रणजी में जड़ पाना, मतलब भी आज तक किसी ने किया नहीं था, ठीक है, इन्होंने कर दिखाया दोस्तों। इन्होंने अच्छा इसके पहले किसने किया था इस तरह का रिकॉर्ड वाला काम? अजय अजय रोहेरा ने किया था, ये मध्य प्रदेश के रहने वाले थे, लेकिन दोस्तों अलग बात है। याद रखिएगा साकिब उल गनी ये बिहार से बिलोंग करते हैं, कहां से दोस्तों? बिहार की धरती से बिलोंग करते हैं और इन्होंने जड़ा है, ठीक है। 341 रन जड़ दिया रणजी ट्रॉफी जो चल रही थी इसी में, तो इसको याद रखिएगा अब दुनिया के पहले ऐसे खिलाड़ी बन गए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बात खेल की आई गई है तो चलिए मैं आपको याद दिलाता हूं कि खेल में क्या-क्या इंपॉर्टेंट सवाल हैं जो आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है, या पूछे जा सकते हैं। हाल ही में हम लोग क्या-क्या पढ़ें, जरा एक बार रिवीजन करिए। पहला तो यही हो गया साकिब उल गनी का नाम याद रखेगा। कह रहा है किस भारतीय शहर को 2023 अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति सत्र के मेजबान के रूप में दोस्तों चुना गया है? तो मुंबई को चुना गया भाई। किसको? मुंबई को चुना गया। किस फुटबॉल क्लब ने 2021 फीफा क्लब विश्व कप का, का चैंपियन दोस्तों अभी खिताब जीता है? तो ये जीता किसने दोस्तों? फीफा क्लब विश्व कप का चैंपियन जीता है चेल्सी ने, ठीक है, तो ये भी याद रखेगा दोस्तों चेल्सी, ठीक है। हाल ही में किस खिलाड़ी ने E S P N Cricinfo, ठीक है, करा इसमें टेस्ट बैटिंग का अवार्ड जीता है? तो ये अवार्ड जीता है ऋषभ पंत ने, जिन्हें कुछ समय पहले उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था, अब है नहीं, अब कौन है? अब अक्षय कुमार जी बना दिए गए, ठीक है। आईपीएल में अहमदाबाद की जो टीम आ रही है उसका नाम क्या है? उसका नाम गुजरात टाइटंस रखा गया। जो लखनऊ वाली टीम आ रही है उसका नाम क्या रखा गया? लखनऊ सुपर जॉइंट्स रखा गया, ठीक है। करा कौन सी टीम 1000 वनडे खेलने वाली पहली टीम बन गई? तो अपने भारत की टीम भाई 1000 वनडे खेलकर रिकॉर्ड बनाई। करा एएफसी महिला एशियाई कप का खिताब दोस्तों किसने जीता है? तो चीन ने जीता है। किसे हराकर? दक्षिण कोरिया को हराकर, ठीक है। बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक का पहला गोल्ड मेडल दोस्तों किसने जीता? तो ये जीता थेरेसी, थेरेसी जोहाग ने। किसने? थेरेसी जोहाग ने इस बीजिंग ओलंपिक में पहला गोल्ड मेडल जीता है। आईसीसी अंडर 19 विश्व कप 2022 में फाइनल जो खेला गया, इसमें प्लेयर ऑफ द मैच किसे घोषित किया गया? तो यहाँ घोषित किया गया राज अंगद बावा को। किसे? राज अंगद बावा को, ठीक है। हाल ही में किस खिलाड़ी को world breakthrough of the year के लिए अभी नामित किया गया है? दिया नहीं गया दोस्तों, नामित किया गया है तो नीरज चोपड़ा को नामित किया गया है, जो इस बार गोल्ड मेडल जीतने वाले खिलाड़ी थे, ठीक है। तो इसे भी पढ़िएगा आप। करा कि पद्मश्री से सम्मानित <coughs> किस गांधीवादी महिला का दोस्तों अभी निधन हो गया, ये आपको बताना था। 102 साल की उम्र में निधन हुआ, ठीक है। पद्मश्री इनको मिला हुआ था और इनका नाम क्या दोस्तों? इनका नाम है शकुंतला चौधरी। क्या नाम है? शकुंतला चौधरी। अभी हाल ही में बहुत सारे लोगों का देहांत हुआ, निधन हुआ, आप लोग जान रहे होंगे, ठीक है। हम लोगों ने खोया किसे किसे? अभी एक प्रसिद्ध संगीतकार लता मंगेशकर जी को हम लोगों ने खो दिया और उसके बाद दोस्तों बप्पी लहरी को दोस्तों हम लोगों ने खो दिया। तो ऐसे बहुत सारे नाम आपके सामने आएंगे, ठीक है। ये एक स्वतंत्रता सेनानी थी, गांधीवादी सामाजिक कार्यकर्ता थी शकुंतला चौधरी जी, ठीक है, जिन्हें आ, किस लोकप्रिय नाम से जाना जाता था? शकुंतला बाईदेव के नाम से जाना जाता था। अभी 102 साल की उम्र में दोस्तों इनका निधन हो गया। चलिए, जिन व्यक्तियों का निधन हुआ है एक हम लोग नज़र डाल लेते हैं उन व्यक्तियों के बारे में और याद कर लीजिए अपने मन में, ठीक है। तो पहला नाम याद रखेगा शकुंतला चौधरी जी। किस सिंगर कंपोजर का उनहत्तर साल की अवस्था में निधन हो गया? बप्पी लहरी जी का निधन हो गया, ठीक है। आर राजा मोहन का निधन हो गया। ये क्या थे? ये खगोल शास्त्री थे, प्रसिद्ध खगोल शास्त्री थे, याद रखेगा। महान गायिका लता मंगेशकर जी का निधन हो गया। मिलना साल्विनी का निधन हो गया दोस्तों, ये केरल से बिलोंग करती थी, कथकली नृत्यांगना थी, ठीक है। थिरु आर नागास्वामी का निधन हो गया, ये प्रसिद्ध इतिहासकार थे, ठीक है। बिरजू महाराज का निधन हो गया, ये कथक करने वाले प्रसिद्ध नर्तक थे, ठीक है। यूरोपीय संसद के अध्यक्ष भी चुने गए थे डेविड सासोली जी, उनका निधन हो गया। उनके निधन के बाद चुने गए रॉबर्ट मेट्सोला को अध्यक्ष चुना गया, बट डेविड सासोली का नाम भी आप याद रखिएगा, ठीक है। आस्कर विजेता सिडनी पोइटियर का निधन हो गया। जाहिर सी बात आस्कर मिला था तो कोई अभिनेता ही रहे होंगे, ठीक है। गिरीश ठाकुरवाल नानावती का निधन हो गया, ये गुजरात दंगों का केस देख रहे थे दोस्तों, जज थे, इनका निधन हो गया। सीडीएस हेलीकॉप्टर में बिपिन रावत जी का देहांत हो ही गया, जो भारत के पहले सीडीएस थे, सत्ताईसवें नंबर के थल सेना अध्यक्ष थे, लेकिन उस हादसे में एक व्यक्ति बचे हुए थे, कैप्टन वरुण सिंह जी, बाद में उनका भी निधन हो गया, याद रखिएगा, ठीक है। तो इतने लोगों को दोस्तों हाल फिलहाल में निधन से संबंधित हम लोगों ने पढ़ा था, इन्हें आप जरूर याद रखिएगा क्योंकि सवाल बनेंगे परीक्षा में, ठीक है। तैयारी आपको रखनी है, इसलिए आप पहले से अलर्ट रहिए, ठीक है। करा भारतीय रेलवे ने देश का पहला केबल ब्रिज कहाँ बना रहा है दोस्तों? ये भारतीय रेलवे के द्वारा बनाया जा रहा है केबल ब्रिज। हालांकि भारतीय रेलवे कभी केबल वाला ब्रिज नहीं बनाता है, बट पहली बार ऐसा हो रहा है दोस्तों कि भारतीय रेलवे के द्वारा केबल ब्रिज बनाया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, तो आपको बताना दोस्तों ये कहाँ बन रहा है, केरल में, उत्तराखंड में, जम्मू कश्मीर में, हिमाचल प्रदेश में। याद रखेगा ये ब्रिज बनाया जा रहा है जम्मू कश्मीर में, ठीक है, जम्मू कश्मीर में। इसकी ऊंचाई, आप एफिल टावर का नाम सुनोगे ना, एफिल टावर की ऊंचाई से भी ज़्यादा ऊंचाई वाला दोस्तों यह क्या है, एक ब्रिज बनाया जा रहा है रेलवे के द्वारा। 331 मीटर की ऊंचाई है, सोच सकते हैं एक मीटर में लगभग तीन फीट होता है, ठीक है। आप कल्पना कर लीजिए दोस्तों, यह 331 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, इसकी कुल लंबाई 473 मीटर है, ठीक है। तो कह सकते हैं लगभग आधा किलोमीटर के आसपास का है। छियानवे केबलों द्वारा दोस्तों ये समर्पित है, ये भी याद रखेगा। उधम श्रीनगर बारामूला रेल लिंक परियोजना के तहत दोस्तों को बनाया जा रहा है ताकि उसकी दूरी और ज़्यादा कम हो सके, ठीक है। और ये भारत की सबसे कठिन परियोजनाओं में से एक परियोजना है, लेकिन हमारी जो भारतीय सेना है, हमारी भारतीय रेलवे जो है, ये पीछे नहीं हटती, ठीक है। ये जो ठानती वो कर ले जाती है। आपने देखा ना कैसे पूर्वोत्तर में जाकर कितने साल बाद जाकर दोस्तों, साल बाद क्या, पहली बार दोस्तों वहाँ पर रेल चलाई गई, ठीक है। तो आप जान सकते हैं अभी रानी गोंडली स्टेशन तक, मणिपुर तक दोस्तों रेलवे सेवा भेजी गई। आ, मतलब आज़ादी के पचहत्तर साल बीत गए, लेकिन आज भी पूर्वोत्तर के बहुत सारे क्षेत्र ऐसे हैं जो रेलवे स्टेशन वहाँ पे हैं ही नहीं, वो अछूते हैं। क्यों? दुर्गम पहाड़ियों के बीच में रेलवे को ले जा पाना इतना कठिन कार्य था, लेकिन फिर भी गई रेलवे वहाँ तक, ठीक है। तो बहुत बड़ी बात है। चलिए, भारत में पहली बार या विश्व में पहली बार ऐसी कुछ बात आती है तो हम लोग एक लिस्ट पढ़ते हैं, ये लिस्ट आप ध्यान दीजिएगा। अब आज ही हम लोग दो सवाल पढ़ें तो ये दो सवाल आज ही के हैं। तीसरा लिख रहा दोस्तों, नितिन गडकरी द्वारा आ, किस नदी पर सबसे लंबे रेल सह पुल, सड़क पुल का आयोजन निर्माण किया जा रहा है? तो बिहार में बनाया जा रहा है दोस्तों। बिहार के राज्यपाल फागू चौहान, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और केंद्रीय मंत्री आपके नितिन गडकरी, ये तीनों जिन तीनों लोग उस समय अवेलेबल थे, उन्होंने उद्घाटन किया मिलकर, तो इसको भी याद रखेगा। गंगा नदी पर यह बनाया जा रहा है, ठीक है, बेगूसराय के पास में। नागरिक क्षेत्र में ड्रोन उड़ाने की अनुमति दोस्तों किसने दिया, किस देश ने दिया? तो इजराइल ने दिया, पढ़ाया हूं आपको। किस सेंट्रल जेल ने अपना पहला एफएम रेडियो लॉन्च किया? तो इंदौर सेंट्रल जेल ने लॉन्च किया। अपना तरह की पहली skill and entrepreneurship develop university कहाँ बनाई जा रही है? कर्नाटक में बनाई जा रही है, ठीक है। राष्ट्रीय सिंगल विंडो सिस्टम ये किसने जारी किया? और इसी के बाद दोस्तों यह ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में एकदम छलांग लगाने वाला लंबा जम्मू कश्मीर ने दोस्तों ये स्टार्ट किया कि एक ही खिड़की से सारे काम हो जाएंगे, आपको सरकारी ऑफिसों के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे। दोस्तों कह रहा है कि सुरंग को अभी जो है Guinness book of world record में शामिल किया गया, जो दस हजार फीट की ऊंचाई पर स्थित सुरंग है, ठीक है, दस हजार फीट की ऊंचाई पर अटल सुरंग की बात कर रहा हूं, ठीक है। दुनिया का सबसे बड़ा इग्लू कैफे जो अभी तक तो स्विट्जरलैंड में था, बट अब उससे भी बड़ा आपके जम्मू कश्मीर में बन के तैयार हो गया है, उसको भी याद रखेगा। कह रहा गेल ने प्राकृतिक गैस सम्मिश्रण के लिए अभी कौन सी परियोजना जो स्टार्ट किया है वो कहाँ पे शुरू किया, तो मध्य प्रदेश में शुरू किया गेल ने, gas authority of India limited ने, ठीक है। तो ये भी आप याद रखिएगा, ये भी आपके लिए अच्छा सवाल है। तो ये टोटल 10 सवाल आज के ही समाप्त होते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा, समझ में भी आया होगा। दोस्तों बहुत सारे ऑनलाइन कोर्स Study91 पे चलाए जा रहे हैं। आप किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो दोस्तों, एक मौका आप हमें जरूर दीजिए, ठीक है। ये हमारे हेल्पलाइन नंबर दिए गए हैं, किसी तरह की कोई दिक्कत है, कोई समस्या है तो इन नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं और संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.